चतिस गड़ के भिलाई में रोड पर खुली शराब की दुकाने हादसों का सबब बनी हुई है दुकानों के खुलते ही रोड पर भीड जैसे स्थिती हो जाती है आलम ये है कि रोड पर निकलने के लिए जगहे कम हो जाती है जिससे सड़क हादसों में बढ़ोतरी हो गई है शराब भट्टी से निकलते हुए एक युवा ने एक बच्चे को अपनी बाइक की चपेट में ले लिया जिससे बालक क्रिश को काफी गंभीर चोटे आई है उसके बाद क्रिश के परिजनों और महले वासियों ने नंदनी रोड सिद देशी शराब भट्टी के सामने चक्का जाम कर दिया और मांग करने लगे कि शराब भट्टी को अन्य जगह शिफ्ट कर दिया जाए ये कोई पहला वाक्या नहीं है इससे पूर्व भी ऐसी कई शराब भट्टी है जो मुख्यमार पर स्थित है वहाँ कई बार ऐसे हाथ से होते देखे गए हैं इसकी शिकायत आम जन्मानस और कई सामाजिक संगठिनों द्वारा की जा चुकी है परंतु शराब भट्टी वहाँ से टस से मस नहीं हुई अलम यह है कि हाथ से भी नहीं रुक रहे हैं मौके पर मौजूद और रोती बिलक्ती कृष्ट की माने अपनी आप बीती सुनाई और उसके साथ अन्य महले वासियों ने भी एक सुर में शराब भट्टी को हटाने की मांग शासन प्रशासन से की बताते चले कि रोड के किनारे शराब दुकाने होने से रोड लगभग खत्मसा हो गया है क्योंकि यह शराब दुकाने खुलते ही लोगों की भीड इसकदर होती है कि रोड पर आना जाना मुश्किल हो जाता है और ऐसे हाथ से हो जाया करते हैं दुर्ग भिलाई से राजेंद्र गाडे वे सुनील सोनी की रिपोर्ट सब्सक्राइब करेंगे इसके पहले भी सामाजिक संस्थाओं द्वारा यह मांग उठती रही है कि इस तरह के सारजनिक स्थान जो रोड है रोड के किनारे शारा भट्टिया नहीं होनी चाहिए क्या क्यों ऐसे मतलब प्रशासन क्यों सोया हुआ सब्सक्राइब करेंगे इस पर पूर में भी आउगत कराएं गया है उस पर पोसिजर चल रहा है बहुत जल्दी ही तरवाई हुआ ऐसे ही लेटेश को परेपाने के लिए बेल इकन को ख्लिक करें हमारी चैनल को लाइफ, शेर और सब्सक्राइब करें थैन्ने वाल आप लाइब करेंगे बादेश पर वेडिन लांचिंग और पादेश राजगराना एंजोती गारण अजेबी बैंक एंटरप्राइब